नमस्कार, अभी हम लोग ग्राम पंचायत राज मोहिउद्दीन नगर उत्तर में हैं, जो कि मोहद्दीनगर प्रखंड में है, और हमारे साथ एक कैंडिडेट के निवेदक राजीव कुमार शर्मा हैं हमारे साथ। उनसे जानते हैं पंचायत के वर्तमान स्थिति के बारे में और ये मुखिया प्रत्याशी जो अभी आए हैं इनके बारे में कुछ जानना चाहेंगे। नमस्कार सर, आपका कार्यक्रम में स्वागत है।
देखिए, मैं सबसे पहले आपके चैनल के माध्यम से जितने भी हमारे मोहद्दीनगर उत्तर का पंचायत का जनता है, उनको मैं दिल से हार्दिक अभिनंदन और प्रणाम करते हैं और आपके चैनल को भी कि आपके चैनल के माध्यम से हमारा समाज कुछ जाने, कुछ समझे कि उनका अधिकार क्या है और आपके चैनल को भी हम बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं कि आपके चैनल के माध्यम से लोगों को जानने का अधिकार जो है से मिला।
जी सर, आप पहले से भी समाज सेवा करते आ रहे हैं, ऐसा क्या लगा कि आपको पंचायत के राजनीति में आना पड़ा?
देखिए, समाज सेवा हम बहुत पहले से जो है से करते आ रहे हैं और समाज के लोगों में जैसा देखे कि विकास समाज में कहीं से जो है से नज़र नहीं आया और समाज इतना पिछड़ा हुआ समाज था कि अगर लगा कि कोई अगर खड़ा होके समाज के लिए अगर आता है आगे, वही समाज का विकास करता है। और समाज के लोग जो है से सारे लोग एक बार हमको मौका देने का काम कर रहे हैं और बोले कि आप ही एक ऐसा समाज सेवक हैं जो कि आप समाज को जो है से आगे बढ़ा सकते हैं, क्योंकि हम कोई धन के लोभ में जो है से समाज सेवा नहीं करते हैं। रात दिन एक समाज में एक कदम से कदम मिला के सभी जाति धर्म कहीं कुछ मेरे मन में नहीं रहता है और उसके लिए हम लोग जो है से यहाँ पर पूरा प्रयास करते हैं कि हमारा समाज जो है से विकास पर करे और उसके लिए हम लोग तत्पर रहते हैं। और इसीलिए हमारा समाज आज जो है से एक तरफा समझ लीजिए कि लोग इतना जोर लगाया कि आप अगर चुनाव में, क्योंकि हम इस बार चुनाव में नहीं आने के मूड में थे, लेकिन समाज जो है से बोला कि नहीं, अगर आप नहीं अगर आते हैं तो समाज का फिर कल्याण नहीं होगा, क्योंकि 20 बरस से आज मेरा मोहिउद्दीन नगर उत्तर पंचायत 20 बरस से पंचायती राज रहा है और कहीं से जो है से समाज में विकास आपको नज़र नहीं आएगा। सिर्फ लोग बने, अपने विकास किए, अपने टोला मोहल्ला को विकास किए और कहीं से पूरे पंचायत में विकास आपको नज़र नहीं आएगा।
ये अब 20 साल से विकास नहीं हुआ। विकास का जो रफ्तार, क्योंकि मुख्यमंत्री साहब का सात निश्चय योजना काफ़ी महत्वाकांक्षी योजना रहा है, जिसमें नल जल योजना, गली नली सड़क योजना था, पक्की सड़क योजना था, आवासीय योजना, प्रधानमंत्री आवासीय योजना, शौचालय योजना, ये सारी योजनाएं उसमें है। तो इसमें वर्तमान स्थिति क्या रही आपके पंचायत में, इसके बारे में थोड़ा प्रकाश डालें।
देखिए, अभी सात निश्चय योजना के तहत जितना भी काम हुआ है, सड़क है, नाला है, बहुत सारा योजना उस पर जो काम किया गया है, आप जाके देखिएगा कि कहीं पर नाला टूटा हुआ मिलेगा, कहीं पर नाला में छड़े नहीं डाला हुआ है, माने इस तरह से अस्त व्यस्त है। आप कहीं कहीं जाके घूम के देखिएगा, चैनल के माध्यम से मैं सभी जनता को बताना चाहता हूँ, जनता भी आपको बताएगी कि सड़क पर जाइएगा तो कहीं पर एक इंची ढला हुआ है, कहीं पर टूटा हुआ सड़क मिलेगा। और उसको रिपेयरिंग करने के लिए भी जो है से जो जनप्रतिनिधि आज हमारे समाज में 20 बरस से जो है से हैं, 10 बरस से जो हैं, पहले रह चुके हैं, कोई जो है से कहीं से नज़र नहीं आते हैं। और जब चुनाव आता है तो चुनाव में जो है से खड़े होते हैं कि हमारा जो है से हमको वोट जो है से दीजिए, और जनता इस बार जवाब खूब बढ़िया से देगी। और रह गई कि अभी जितना भी मान के चलिए हरियाली का काम जो हो रहा है, जल जीवन हरियाली का काम हो रहा है, कहीं पर जो है से पेड़ एक आध जगह कहीं पर पेड़ लगाए जो कि नाम मात्र का पेड़, एक आध दूगो पेड़ आपको गिनती आएगा।
जल जीवन हरियाली।
योजना देखिएगा, उसका लिस्ट उठा के देखिएगा, जनता को क्या है, आम सभा कभी नहीं लगा। जनता को चाहिए क्या, जागरूक करना। जो हमारा सरकार वो योजना देती है वहाँ से जनता के बीच काम करने के लिए, वो योजना पर कहीं से प्रतिनिधि जो है से खड़े नहीं उतरे। इसका जवाब इस बार जनता जो है से देगी।
पंचायत में विकास नहीं हुआ, लेकिन जो फंड होता है, पैसा होता है पंचायत विकास के लिए जो पैसा आता है वो आया ही पंचायत में, तो फिर उस वो पैसा कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार के नाम चला गया। तो भ्रष्टाचार समाज में बहुत बड़ा समस्या है, तो इस पे आप कैसे काम करेंगे?
देखिए, भ्रष्टाचार समाज में क्या है, आज प्रधानमंत्री आवास योजना सरकार जो है से गरीबों के लिए दिया कि जिनको मकान नहीं है उनको मकान दिया जाए, लेकिन आज के डेट में वह सरकार जो है से पैसा दिया, प्रतिनिधि वहाँ जो है से उसको पैसा दिए और क्या किए कि उसमें से जो है से तीस हज़ार, बीस हज़ार, किसी से दस हज़ार उसमें से जो है से लेने का काम किए। भ्रष्टाचार कैसे ख़त्म होगा जब तक स्वच्छ छवि का समाज में जो है से प्रतिनिधि नहीं लाएंगे, क्योंकि समाज को तभी आप भ्रष्टाचार खत्म कर सकते हैं जब तक कि प्रतिनिधि जो है से खुद साफ सुथरा हो। जब अगर जो है से घूसखोरी नहीं करेगा, पैसा नहीं लेगा, तभी उसका समाज में जो है से आने वाले अधिकारी जो भी हैं वो भी जो है से पैसा नहीं लेंगे। लेकिन यहाँ क्या है कि खुद जो पैसा ले रहे हैं तो अधिकारी भी पैसा ले रहे हैं। देखिए, जो भी अभी पैसा जो है से लूट घसोट का काम अगर कर रहे हैं, जनता लोग क्या करता है, जनता लोग के पास जो है से बिचौलिया लोग जो है से पहुंचते हैं और जनता को चाहिए काम। आज अगर उस प्रतिनिधि को चाहिए कि जिस पर आप खड़े उतरे हैं, जिनको आप जो है से बताए हैं कि हम आपके समाज में जो है से इस तरह का काम करेंगे, समाज का विकास का काम करेंगे, वहाँ पर क्या करते हैं लोग, वहाँ तो जो है से बीच के लोगों को रख के वहाँ से पैसा निकाल लेते हैं, गरीब लोगों को कहाँ सेवा मिलता है।
अब जो आदमी बीस हज़ार, तीस हज़ार आपको ही अगर दे देता है तो वहाँ जो है से उसका विकास कहाँ से होगा? उसका काम जो है से नहीं कर पा रहा है लोग। इसीलिए हम तो सबको कहते हैं कि एक बार समाज को अच्छा बनाने के लिए विचार को बदलिए, और विचार जब तक नहीं बदलता है, क्योंकि समाज आपका तभी विकास होगा जब आपका विचार जो है से बदलेगा, और विचार बदलिएगा तभी आपका विकास होगा। क्या है, अभी चुनाव है, लाखों लोग खर्च कर देते हैं, करोड़ों लोग खर्च कर देते हैं, लेकिन समाज में विकास जो है से नहीं है। क्यों? क्योंकि पिछड़ा हुआ है, और समाज के लोग आज दोष देते हैं कि फलना जो है से ऐसे किया वैसे किया। अगर समाज भी अगर सुधरना चाहेगा तो हर जात लीजिए कि पूरे पंचायत जो है से सुधरेगा, और पूरा पंचायत जब सुधरेगा तो विकास जो है से समाज में बोलेगा, हर जगह विकास देखने को मिलेगा। इसलिए हम सबसे जो है से कहते हैं कि एक बार जो है से बदलाव का रुख जो है से बदलिए सबको।
अभी एक हम लोग जब पंचायत विजिट करते हैं तो आम सभा ग्राम सभा का कहीं पर भी हम लोग को आजकल नहीं देखने के लिए मिलता है, और भ्रष्टाचार का एक मुख्य कारण आम सभा ग्राम सभा भी है। तो आपकी पंचायत में क्या स्थिति है वर्तमान में? आपको पाँच साल जो बीता है उसमें आम सभा ग्राम सभा का क्या रहा है, और आप आएंगे तो क्या सुचारू ढंग से उसको लागू करेंगे अपने ज़मीनी स्तर पे?
देखिए, ग्राम पंचायत में 20 बरस से जो आदमी रह चुके हैं कैंडिडेट पहले, हमको लगता है कि आम सभा सिर्फ जो है से पन्ना पर बनाया गया है, और कहीं से समाज में हर वार्ड में आम सभा लगना चाहिए, और हर वार्ड को लोगों को बुला के और उसका जो सरकारी योजना का जो है से अगर जानकारी जो है से मिलता है तभी तो काम विकास में जो है से आएगा। लेकिन यहाँ प्रतिनिधि क्या करते हैं कि पन्ने पर जो है से आम सभा लगता है, दस्तखत सबका जो है से हो गया, चाहे वो जनप्रतिनिधि हो चाहे जनता हो, उनका दस्तखत हो गया, आम सभा वहीं पर जो है से समाप्त हुआ, और लोगों को जानकारी नहीं मिला कि आपका सरकार आपको क्या देती है, उनको जानकारी ही नहीं है कि हमको क्या चाहिए। जब तक जो है से आम सभा के माध्यम से जानकारी नहीं मिलता है लोगों को कि सरकार हमको क्या योजना दे रही है, हमको क्या अधिकार है, अधिकार के बारे में जानना हर जनता का जो है से काम है। और अगर, अगर जनता हमें अगर चाहे तो आम सभा जब पर महीना समझ लीजिए कि हर वार्ड में जो है से आम सभा लगवाएंगे, और आम सभा के माध्यम से एक एक घर को चाहे जितना भी विकास का काम होगा उसको एक एक घर को जानकारी देंगे। और जितना भी जैसे राशन कार्ड हुआ, आपको वृद्धा पेंशन नहीं मिल रहा है, विधवा पेंशन नहीं मिल रहा है, हर व्यक्ति को एक एक घर पर जाकर जो है से पहुंचाने का काम करेंगे। जनता अगर हमको अगर समय मौका अगर देगी तो एक एक घर पे जो है से विकास करने का जो है से काम करेंगे।
अभी आपने भी देखा है पूरे दुनिया जो है कोरोना महामारी से ग्रसित रही है, अभी भी कोरोना ख़त्म नहीं हुआ है पूर्णतः।
इसमें जो है बिहार के अंदर बहुत सारा स्वास्थ्य केंद्र खुल के आया कि क्या स्थिति रही है। तो आपके पंचायत में स्वास्थ्य केंद्र, उप स्वास्थ्य केंद्र की क्या स्थिति है, इसको आप कैसे सुचारू रूप से ढंग से चलाएँगे? क्योंकि महामारी के बाद जो है सबको पता चल गया है कि स्वास्थ्य पर कैसे काम करना चाहिए, तो इस पे कुछ प्रकाश डालें।
देखिए, अभी हमारे पंचायत में स्वास्थ्य का जो व्यवस्था है कहीं से कुछ नहीं है। स्वास्थ्य और शिक्षा ये हर इंसान का मेल मेन जो है से मूल चीज़ है, क्योंकि शिक्षा का स्तर इतना गिरा हुआ है कि हर बच्चा रोड पर भटक रहा है। न कहीं आंगनबाड़ी केंद्र में जो है से ढंग से जो है से व्यवस्था किया जा रहा है और न कहीं स्कूल में जो है से व्यवस्था किया जा रहा है, क्योंकि प्रतिनिधि को सिर्फ नाला और रोड पर ध्यान है कि नाला का काम होगा, रोड का काम होगा, पैसा आएगा। लेकिन समाज का विकसित जब तक हर बच्चा शिक्षित नहीं होगा, समाज को कोई विकास नहीं करा सकता है। जब तक स्वास्थ्य जो है से लोगों का ठीक नहीं रहेगा, लोगों के पास इनकम नहीं होगा और वो जो है से आगे नहीं परिवार बढ़ सकता है। तो स्तर वहाँ से कहीं से हमको नहीं लग रहा है कि स्वास्थ्य का व्यवस्था या शिक्षा का व्यवस्था सही है। अगर प्रतिनिधि हम अगर चुने गए, अगर जनता मुझे अगर चुनेगी तो सबसे पहला हम स्टेटमेंट भी दिए हैं और अपना जो है से घोषणा पत्र में भी जो है से दिए हैं कि शिक्षा में सुधार करेंगे और अगर हमारी जीत हुई तो निश्चित रूप से सबसे पहले अपने पंचायत में एंबुलेंस का व्यवस्था कराएंगे, जो कि जो है से लोगों के पास आराम से जो है से सुविधा मिले और लोग जो है से अपना इलाज करा सके। पूरे प्रयास के साथ राशन में सुधार करेंगे, भ्रष्टाचार को दूर करेंगे, स्वास्थ्य का सुविधा जो है से करेंगे, शिक्षा का व्यवस्था जो है से टाइट करेंगे और नाला सड़क तो हर जगह जो है से लोग बना है और आज भी बनेगा। और हम चाहेंगे कि हर जगह का समाज जो है से साफ सुथरा समाज बने, उसके लिए हम लोग पूरा प्रयत्न करेंगे कि हमारा समाज जो है से साफ सुथरा बने।
आखिरी में कुछ जनता को, आप अपने पंचायत की जनता को कुछ कहना चाहेंगे?
हम तो देखिए, जनता हमारी सर्वोपरि है और जनता जो जनता को काम चाहिए, जनता को काम करने वाले जो है से चाहिए, जनता उसी को जो है से चुनेंगे। और इस बार हम सब जनता को कहते हैं कि सोच बदलिए, सोच बदलिए। आप अगर सोच बदलते हैं तो आपका विकास भी बदलेगा और समाज में विकास भी बोलेगा। हम सभी जनता को एक बार फिर से आमंत्रित हैं कि हम लोग कहते हैं कि जब तक आपका सोच नहीं बदले तब तक आपका विकास नहीं बदलता है। और एक सोच से आपका एक वोट आपका जीवन का भी पाँच साल बचाएगा और आपके बच्चे का भविष्य जो है से बचाएगा। और इसीलिए जो है से आप सोच बदलिए और अच्छे कैंडिडेट को जो है से चुनाव करिए। Thank you, धन्यवाद।